एलो स्कॉलर्स हावर यू वेलकम बैक आन माय यूटूब चैनल इंग्लिश का नफ्लूएंस स्कॉलर्स दिस इज मिस्टर सील गोतम वे दियू तोड़े आई आइम गॉइंग तो शेयर होमोग्राफ्स या फिर होमोनियम्स हाँ तो स्कॉलर्स आपके सुविधा के लिए एक अच्छी डेफिनिशन तथा एक अच्छे एक्जाम्पल्स के साथ इसको मैंने बताने का प्रियास किया है तो बिना देर किये वीडियो को शुरू करते हैं स्कॉलर्स अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो प्लीज शेयर सब्सक्राइब और कमेंट करना मत बूलना सो बिना देर किये हम अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं हाँ तो स्कॉलर्स होमोग्राफ्स या फिर होमोनिम्स होमोग्राफ्स अइसा सब्द होता है जिसके एक से अधीक अलग-अलग अर्थ होते हैं होमोग्राफ्स वाले सब्दों का उचार्ण कई बार अलग-अलग होता है कई बार एक समान होता है होमोग्राफ्स की विभिन अर्थों का ज्यान चात्रों को अच्छी तरह वह कवैलरी है तो अवस्यक है चात्रों को इनका ध्यान पूर्व करना चाहिए इसमें जैसे दिया गया है होमोग्राफ्स यह वर्ड आप द सेम रिटेन फॉर्म इसमें बख बख का मतलब दोनों अलग अलग है एक बख का मतलब होता है मेल डियर इरन दूसरा बख का मतलब होता है जर्क किक मारना सो एक्जामपल्स दिये गए हैं आप इसको देखिए आपको समझ मा जाएगा जैसे फ्रस्ट आम्स हैंट्स बॉड़ी और गन्स एक होता है जो हाथ में भुजाए होती है अपकी जो आपका हाथ है और दूसरा आम्स वैपन्स हतियार दूसरे आम्स का मतलब हतिय होता है सेकंड बैट बर्ड चमगादर थर्ड बैंक वेर वी डिपोजिट मनी जहां हम पैसा जमा करते हैं वो बैंक होता है थर्ड बैंक एज किनारा फोर्थ बॉल राउंड अब्जेक्ट यूजल तू हिट यह गोल होता है जिसको हिट किया जाता है सेकंड बॉल डान्स निर्थिसभा फिप्थ बार्क अलाउड नॉइज आफे डॉग भॉखना शेकंड बार्क अथिन लेयर आफ ट्री शेक्स्थ ब्राइट ब्राइट मिन्स शाइनिंग चमकीला जो सेकंड ब्राइट है उसका मतलब इंटेलिजेंट बुद्धिमान सेवन्थ ब्लॉग टू प्रवेंट सम्थिंग टू पास किसी चीज को जाने से रोकना बंद गरना नेक्स्थ ब्लॉग जो है इसका मतलब होता है रीजन इसका मतलब छेत्र एरिया थर्ड ब्लॉग मिन्स ग्रूप आफ बिल्डिंग मंझिल को भी जो मंझिले बनी होती है के बाद दूझ उसको वह ब्लॉग करते हैं चलिए एर्थ की तरब बक इसका होता है मारी जो पीट ह हैं डिब्बा सेकंड करें मोडाल्स जैसे यू केंड डू दिस या टेंथ काफ इसका मतलब होता है यंग आफ काउ बच्छडा जिसको बोलते हैं सेकंड काफ पोर्शन आप लोवर लेग पैर की जो पिंडली होती है उसको हम बोलते हैं एलेवन्थ कॉर्न यह होता है मेज कॉर्न मक्की के दाना शेकंड कॉर्ण एसमाल पैन्फूल एरिया आप अफ्डा हाड इसकीन आप इसकीन आप पैर के नीचे सो गोखरू काते हैं हिंदी में उसको बोलते हैं कौर 12th date of fruits एक फल का नाम है date a second date particular day of the month तारी एक चीज़ को बोलते हैं 13th dart to throw suddenly dart means फेकना 2nd dart to pounce जपटना किसी को पर जपटना मारते 14th cell a small room छोटा कमरा 2nd cell cell on the skin हमारे जो skin पर cell और सिकाए होती है next cell battery जो किसी घड़ी की battery होती है next cell जो fourth है a hole छिद्र जिसको बोलते हैं 15th fly to shore उड़ना next fly small insect with two wings छोटे जोटे कीडे होते हैं जिसको दो पंक होते हैं उसको भी fly करते हैं 16th fine means good अच्छा second fine किसी को penalty लगा ना करते हैं उसको fine लगाया गया 17th fair traveling show मेला होता है जो next fair है उसका मतलब free from bias जो आदमी निश्पक्ष होता है करते हैं he is very fair 18th fast eat no food for certain a time fast means breath हम कभी जैसे गांदी जी एक बार ही वाजान्द fast second fast means quickly जैसे करते कम fast third fast means close deep he is my fast friend तीनो का अर्थ लग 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 19th face face means front part of your head चेहरा second face to tackle सामना करना जैसे he has faced many difficulties 20th hand part of your body और दूसरा hand to give help करना किसी चीज को किसी को देना 21st head above part of your body second head chief head he is the head of family 22nd kid kid means child next kid young of goat sorry young of goat बकरी के बच्चे को भी kid करते हैं 23rd kind benevolent he is very benevolent very kind second kind means types how many kinds of people 24th left your left hand next left remaining part 25th like to feel attraction पसंद करना next like similar next 26th land surface of the earth second land come down उतरना 27th mean inferior गटिय किस्म का और जो second mean है उसका meaning selfish next might powerful second might past of में 29th miss means remember याद करना किसी चीज़ को जैसे he is missing so next mix जो second miss है इसका मतलब unmirred girl 30th pupil means disciple जे लाजिस को करते हैं next pupil eyeball आख की पूतली होती है 31st pound या English currency को भी pound करते हैं next pound one fourth half one kg एक किलो का चौता है या पाड़ी होता है उसको एक पाव बोलते हैं 32 point indicate करना इसारा करना जो second point है sharp pointed किसी चीज़ की नोग 33 play एक play का मतलब drama होता है नाट दूसरा play to entertain खेलना he is playing 34th palm a tall street tall straight tree एक ताड़ का पेड़ होता है और दूसरा palm the flat surface of your hand आपके हथेली जोती इसको पाव बोलते हैं 35th page one side of paper और दूसरा page messenger नौकर को भी बेज करते हैं 36 part of part two separate अलग होना और दूसरा part a piece of something किसी चीज़ का एक हिस्सा 37th rose a pink rose जो second rose है to get up उठना 38 stand to get up दूसरा stand place होता है support को भी stand करते हैं 39th strike means to hit मारना जो next strike है उसका मतलब refuse to work अर्तार करना 40th stick a hockey stick जो hockey किछडी होती है उसको भी stick बोलते हैं दूसरा stick में to fix something with someone to fix something with something किसी चीज को किसी चीज से चपाना 41 train a type of transport pulled by an engine train means होता है एक जो train होता है किसी चीज को खीचता है दूसरा दूसरा ट्रेंग a green part of a plant अ ग्रीन पार्ट आफ आफ अ प्लांट पत्तियां होल शाहिए 48, skip, leap over lightly, खूधना और दूसरा skip है, omit, miss out 49, beer, tolerate, सहन करना नेक्स्ट बीर, वाइल, ब्राउन, हेरी, वाइल, ब्राउन, हेरी, एनिमल, भालू, फिप्टिएथ, रेजियूम, टु स्टार्ट, और सेकंड रेजमे, डॉकुमेंट्स, इसमें जो गाइज, एक रेजियूम है, दूसरा रेजमे है, पहले का मतलब इस्टार्ट करना, दू झाला, सथक्यो बेरी मच्स.